हेलो डियर फ्रेंड, आओ एक Power का बेहतरीन सा सवाल करते हैं। क्वेश्चन ये है कि यार एक कुआँ है यहाँ पर और इसमें एक पंप लगाया और मुझे बताना है कि एक ऐसा पंप चाहिए मुझे जो हज़ार के जी पानी को खींच ले एक मिनट में from a twenty metre deep well, बीस मीटर गहरे कुएँ में से, और जब पानी बाहर निकले तो बीस मीटर पर, पर सेकंड की स्पीड से निकले। Power of engine क्या होगा? देखो यार बीस मीटर गहरा कुआँ है, ओके, यहाँ से मुझे पानी को ऊपर भी लेकर आना है एंड then उस पानी को स्पीड भी देनी है, और कितनी स्पीड देनी है? ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो गाइस एक तो मेरे को पोटेंशियल Energy बढ़ानी है इसकी और एक मेरे को काइनेटिक Energy बढ़ानी है, तो दोनों को बढ़ाने के लिए मेरे को कितना Power ज़रूरत है? तो Power का फॉर्मूला क्या होता है? Work upon time. So work जो है एक तो पोटेंशियल Energy बढ़ाने में कंज्यूम होगा, तो पोटेंशियल Energy में कितना वर्क होगा? एम जी एच, और काइनेटिक Energy में कितना वर्क होगा? हाफ एम वी स्क्वायर। और ये मुझको कितने टाइम में करना है? टी टाइम में। मैंने देखो यार यहाँ से एम और यहाँ से एम को बाहर निकाल लिया और ये बाहर टी है ये, तो अंदर G H plus V square upon two हो गया। ये जो एम अपॉन टी है ना, ये मास पर सेकेंड है, कितना मास पर सेकेंड निकालना है, तो ये एक हज़ार किलोग्राम पर मिनट निकालना है, तो this is one thousand K G. नीचे एक मिनट को मैंने किस में चेंज कर लिया? सेकेंड में। जी की वैल्यू मैंने दस रख दी और कितनी ऊंचाई तक निकालना है मेरे को? बीस मीटर की ऊंचाई तक, उसको मल्टीप्लाई कर दिया बीस से। कितनी स्पीड से निकालना है? बीस मीटर पर सेकंड की स्पीड से, तो ट्वेंटी का स्क्वायर अपॉन टू हो गया। ये हो गया आपका एक हज़ार बटे सिक्सटी एंड ये हो गया आपका दो सौ। ये ट्वेंटी का स्क्वायर कितना होता है? चार सौ। चार सौ में जब मैं दो को डिवाइड करूँगा तो मेरे को टू हंड्रेड ही मिलेगा। तो ये one thousand into four hundred upon sixty, एक जीरो से एक जीरो काट दो, ये हो गया आपका चालीस हज़ार अपॉन छः। ये फोर अपॉन सिक्स तो टू अपॉन थ्री हो जाएगा, टू अपॉन थ्री की वैल्यू जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स होती है, इंटू वन थाउजेंड हो गया है। ओके भाई चार में छः का भाग लगाए, सॉरी सॉरी ये फोर्टी थाउजेंड है, ये ना फोर्टी थाउजेंड है, फोर्टी थाउजेंड है तो ये हो गया आपका सिक्स पॉइंट सिक्स इंटू ये किया तो हो गया आपका six point six kilo watt. This is the correct answer of this question, ये इसका सही उत्तर है। ओके तो यार ऐसे क्वेश्चंस में आपको करना क्या है, पहले तो देखो यार किस किस चीज़ के अंदर मेरे को Power कंज्यूम होने वाली है, क्योंकि इस क्वेश्चन में खास बात ये थी कि ट्वेंटी मीटर पर सेकंड की स्पीड भी देनी थी और बीस मीटर को ऊपर भी उठाना था, इसलिए मैंने दोनों जो वर्क है ना उनको यहाँ पे कंज्यूम किया। ऐसे बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन के लिए आप जुड़े रहिए arun prakash gaur की सुंदर सी दुनिया पर।